माननीय उपसभापती महद आपके माध्यम से मैं माननीय मंत्री जी से पूछना चाहता हूँ कि ये मौड़स अपरेंडाई क्या है जिसमें नफरत और घ्रना के बयान देने वाले उन पर यदो कोई कारवाई नहीं होती है सांकेतिक होती है लेकिन जो फैक्ट चेकर है उन पर कारवाई होती है हाल के दिनों में हमने देखा है इस मोटस अपरेंडाई के बारे में मानिय मंत्री जी बता मानिय पादियर जी पूरे कानून नियम बने हैं जैसे अख़बारों के उपर प्रेस कॉंसल अफ इंडिया की बात है तो वो एक ऑटनुमस बाडी है इसकी स्टेटस है वो खुद सो मोटो भी उसके उपर कारवाई कर सकते हैं और अगर कोई शिकारत करता तब भी कर सकते हैं इसी तरह से जो इलेक्ट्रोनिक मीडिया है उसके लिए के टेलिविजन नेटवर्क जो है उसके रूल के अनुसार प्रोग्राम कोड जो है उसको लेकर करना होता है इसने सर्व मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रोनिक्स इंफोर्मिशन टेकनोलोजी उनके जो रूल से कॉंटेंट को लेकर उसके उपर कारवाई करनी होती है सर ये भी जानना जूरी है कौन दूसरी तरह के अपराग्ट चेक के पीछे रहकर कोई समाज में तनाव खड़ा करने का काम ना करे ये भी करना बहुत अवश्यक है और उनके खिलाब अगर कोई उनके खिलाब अगर कोई शिकाज करता है तो कानून उसके लिए अपना काम करता है जिसके उपर सरह हमारा मंद्राले सुधी कोई कारवाई नहीं करता अलग-लग राज्यों में कानून वियस्ता को देखने के वह कानून काम करता है माले राके सिलहा मंत्री जी से जानना चाहता है कि टीटा फेस्बुक पर जो लोग भात वियोधी दुस्परचार कर रहे हैं और भात वियोधी दुस्परचार करने पर फेक एकांट्स बना कर कर रहे हैं उन पर क्या कारवाई की जा रही है ऐसे कुछ निहित स्वार्थी तत्तों है जो भात की अस्थिर्ता को समात्त करना चाहते हैं और भारत पुरी दुनिया में इसा प्रचात अंत्र चाहिए वैसे लोगों पर क्या करवाई करने की विवस्था की जा रही है सर मानियने मंतरी जी ने मानियने संसर जी ने बहुत महतपूर्ण एक सवाल पूछा है कि आखिरकार ये जो इंटरनेट पर फेक न्यूज चलाई जाती है भारत के खिलाब प्रपगेंडा चलाई जाता है सर ये मेटी के जो रूल है जो इंफर्मिशन टेकनोलोजी एक 2000 है सर उसके सेक्शन 69-1 एक अनुसार सर भारत की अखंडता और प्रपुता को ध्यान में रखते हुए और सर डिफेंस भारत की रक्षा सुरक्षा की हम बात करते हैं उसको देखते हुए सर निर्णे समय समय पर किये जाते हैं और हाली में 2021 बाई में भी भारत सरकार के सुचना परसारन मंतराली ने सर कोई संगोच नहीं किया है सर एसे यूट्यूब चैनल्स के खिलाव कारवाई करने के लिए सर ऐसे लगबग उनतर हमने चैनल्स को 94 यूट्यूब चैनल्स को और 19 सोचल मीडिया अकाउंट्स को सर बंद करने का काम किया है और 747 URL सो है जो यूनिफर्म रिसोर्स लोकेटर है इनको बंद करने का काम भी सर जो देश के खिलाव काम करते थे उसके खिलाव करने का काम इस सरकार ने किया है सर, हमने कोई संकोच उसमें नहीं किया है, जो मित्र देशों के खिलाब भी भारत के लिए खिलाब प्रोपगेंडा खड़ा करते हैं सर, उसके खिलाब भी कड़ी करवाई की है, तो मोधी सरकार के सूचना पंसारन मंत्राले ने की है सर, सर, देश विरोधी ताक्तों को जो ऐ इसा आजंडा चलाती है, सर, यह आवाज तो आप करते हैं, यह जो लोग यहाँ पर खड़े सर, यह उनके खिलाब भाज नहीं करेंगे, जो देश के खिलाफ काम करते हैं, लेकिन हमने उनके खिलाफ कड़ी करवाई कर नहीं काम किया है, क्योंकि इन मेंसे कुछ लोग वो जो जूट का प्रोपगेंडा करते हैं सर्य जी एस्टी की मिटिल में तो जाते हैं वहां पर वाज नहीं उठाते यह आपर तक्तिया लेकर ख़ड़े होते हैं यह पता चलता है सरिस्पे क्या है आपका सवाल माने अध्यक जी मैं जानना चाहता हूं माने मंत्री जी से की ट्विटर और फेस्बुक की बात कई बार होती है लेकिन जो कुछ लोग सार्जुनिक जीवन में हैं जिनके वक्तित से असर वक्तव से असर पड़ता समाज पर जैसा कि आप जानते हैं कोविट समय म बारे में ब्रमीच चीजें पहला रहे हैं इनके बारे में क्या कर रहे हैं सरकार मंत्राले क्या कर रहा है समाज चार पत्र के मैं छप जाती हैं इनके खबरें उनके बारे में क्या हो रहा है मैं माने मंत्री जी से जानना चाहता हूं से माननिय निरेशेकरी बहुत वरिष्ट सदस्य हैं और बहुत कंभीर सवाल भी उठाया सर कि आखिरकार ये कोई ऐसा व्यक्ति फेक नहीं फेला रहा है ये वो लोगों की बात कर रहे हैं जो कभी चुने हुए प्रत्रिंदी थे या हैं कुछ लोग आज भी तक्तियां लेके कुछ बाहर खड़े हुए कुछ अंदर खड़े हुए सर सवाल ये खड़ा होता है कि आप अधा के समय कुछ लोग व्यक्सिन को लेकर पाउस पचाब करते हैं लेकिन कर देश को लोगों ने लगाने का काम किया उनको मूत और जवाब दिया है कुछ लोग सर आज GST को लेकर दुश्परजार करते हैं लेकिन वहाँ पर मीटिंग में के लोग वहाँ पर कुछ नहीं बोले सर ये सर ऐसी खबरें दूसरा सर अगरी वीर को लेकर देश में अधरी को लाने का काम कि लोग ने पर वाया लेकिन सचाई है सर लाकों ल्वाव ने तिवेदर किया है सर लेकिन सर बैखवार थे खाने लंशेजी प्रिफ्ली उसर देए कि सच्चाई देश के सामने आए और सर हम प्रयास करते हैं कि यह अख़बार हो जोट का प्रपगेंडा ना करें और अख़बार के पत्र भी उनको या टीवी चैनल भी उनको उस तरह से प्रात्विक्ता ना दें सच्च देश के सामने जाए ऐसी हमारी प्रात्विक्ता सदर हो किसा है